एक बहुत ही संसनी खेज ख़बर मैं आप सब के सामने रखने वाली है तो मैं सभी मेडिया के साथियों से देश भर के लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि भारतिय जनता पार्टी ने मेरे बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतिय जनता पार्टी जॉइन करने के लिए अप्रोच किया मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जनता पार्टी जॉइन कर लूँ अपना पुलिटिकल करियर बढ़ा लूँ और अगर भारतिय जनता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में एडी द्वारा मुझे गिरफतार कर लिया जाएगा ये एक मेरे बहुत करीबी विक्ति के माध्यम से मुझे बताया गया उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतिय जनता पार्टी ने अपना मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेताओं को अब वो कुचलना चाहते हैं खतम करना चाहते हैं पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीश नेतरित्व को अरेस्ट करके जेल में डाल दी पहले सतेंद्र जेन जी की गिरफतारी हुई फिर मनीश सिसोदिया जी की गिरफतारी हुई फिर संजे सिंग जी की गिरफतारी हुई और अब दिली के मुख्य मंत्री अरविंद केजरीवाल जी को भी गिरफतार कर लिया गया है अब भारतिय जन्ता पार्टी का ये इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरभ भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफतार करेंगे भारतिय जंता पार्टी ने ये उमीद करी थी कि अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी, आम आदमी पार्टी तूट जाएगी, आम आदमी पार्टी का मुराल दाउन हो जाएगा क्योंकि आमादमी पार्टी का अब सारी सीनियर लीडर्शिप जेल में हैं हिरासत में हैं लेकिन संडे की राम लीला मैदान की रैली के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आएं पिछले 10 दिन से आमादमी पार्टी के सड़क पर चल रहे संधर्श के ब अब भारतिय जन्ता पार्टी को लगता है, कि आम आदनी पार्टी के टॉप चार लीडर्स को गिरफ़तार करना काफी नहीं था, अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा, मुझे जेल में डाला जाएगा, सौरभ भाधवाज को जेल म बड़े दाला जाएगा, और अगार चड़ा को जेल में डाला जाएगा, मुझे यह बताया गया, कि आने वाले कुछी दिनों में मेरे परसनल रेजिदेंस पे, ED की रेड होगी, ना सिर्फ मेरे घर में ED की रेड होगी, मेरे रिष्टेदारों, मेरे परिवार वालों के घर में रेड होगी उसके बाद हम सब लोगों को समंस भेजे जाएंगे और समंस के कुछ ही समय बाद हमें गिरफ़तार किया जाएंगे मैं आज इस मंच के माध्यम से आप सभी के चैनल्स के माध्यम से भारतिय जंता पार्टी को ये बताना चाहती हूं कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अर्विंद केजरीवाल के सिपाही हैं हम भगत सिंग के चेले हैं जब तक आम आदमी पार्टी के हर नेता हर विधायक हर कार्यकरता में आपरी सांस तक बची है तो हम अर्विंद केजरीवाल जी के नित्रित्व में इस देश को बचाने के लिए इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए इस देश के लोगों को एक बहतर जिंदगी देन के लिए काम करते रहेंगे आप चाहे एक एक आदमी को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक विधायक को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे के कारिकर्ता को उठा के जेल में डालो आप हर व्यक्ति जिसको आप जेल में डालोगे उसकी जगां दसों और लोग अर्वि करे नहीं यूस